हेलो दोस्तो आज किस वीडियो के माद्य हम से एक और नहीं वैकेंसिज के बारे में जानकारी दिने के लिए हम आ चुके हैं दोस्तो ये रिक्वार्मेंट बहुत ही इंपोर्टेंट है और इंडिया के सारे कैनिडेट इस पर्म का अपलाए कर सकते हैं अगर आप लोग पहलीवार चानल पर आए हो तो टेलिग्राम गूरॉब का लिक्टीप्स के बारे में अपना जानकारी ले सकते हो तो चलिए आजका जो रिक्वार्मेंट वाला यहाँ पर नोटिस है उसको पूरी अठी तरह करmadेंदे को जोदपूर एमस जोदपूर के तरब से यह requirement जारिक किया गया है बात करोगे तो बिलकुल रूप से purely temporary basis के अधार पर यह requirement निकाले गये हैं इसमें बात करेंगे तो नियम आप पोस्ट का तो research associate post का नाम रखा गया है नमबर आप पोस्ट दखेंगे तो सिर्फ एक पोस्ट है वो भी SC category के लिए है तो जो connect SC category होंगे सिर्फ वह ही इस फ़र्म में apply करेंगे दोस्त यहाँ पर qualification के बात करोगे तो BSC nursing या फिर BDS complete कर लिए हो आप apply कर सकते हो साथ ही आपके पास दो वरसों का experience होना चाहिए वह भी clinical research project के रूप में तो ही आप यहाँ apply करेंगे maximum age 35 वर्स रखा किया है तो 35 वर्स कम मुम्र के सारे इस फर्म को apply कर सकते हैं यहाँ पर बात करोगे दोस्तों कि कैसे कैसे apply करना है तो apply करने के लिए सिंपल सा रूल है आप लोग को इसी PDF में आपको एक application फॉर्म मिल जागा यहाँ पर देख सकते हो format for application इस application फॉर्मेट को download कर लेना है download करने के बाद इससे अच्छी तरीके से भार लेना है भारने के बाद आपको सीधे इंटर्व्यू में चले जाना है इंटर्व्यू में देख सकते हो रिशर्ज सेक्षन रूम नमर सी 116 फर्स्ट फर और मेडिकल कॉलेज बिलिंग एम्स जोदपूर यहाँ पर आप लोग को पहुंच जाना है तो जो इसके लिए एलिजेवल होते हो और इसमें अपना इंटर्व्यू देना चाहते हो 26 जुला 2022 को बिलकुरूप इस इंटर्व्यू पर पहुंच जाएगा ओल ओरिजिनल डोकुमेंट के साथ में दोस्तों इसी तरह से नर्स से रेलेटेड कोई भी छोटी या बड़ी वैकेंसिज आते हैं तो सबसे पहले हम अपडेट कर देते हैं अगर आपको भी वीडियो अच्छा लग रहा है तो च यू